आज मैं सभी दिल्ली वालों को बताना चाहूंगी कि दिल्ली की हवा में प्रदूशन बढ़ने का दिल्ली के पानी में प्रदूशन बढ़ने का असली कारण है भारतिय जनता पार्टी की गंधी राजनीती सब दिल्ली वालों को पता है कि सरदी के मौसम में दिल्ली का पल्यूशन का लेवल बढ़ने का एक महत्वपूर्ण कारण है पराली का जलना एक तरफ आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार है जिसने लगातार दो साल के प्रयासों से पराली जलने की घटनाओं को कम किया है अगर आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार पराली जलना रोक सकती है कम कर सकती है तो हर्याना की सरकार क्यों नहीं कर सकती उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार क्यों नहीं कर सकती क्योंकि वो दिल्ली वालों के साथ गंदी राजनीती कर रही है जिस तरह हवा में उसी तरह पानी में भारतिय जन्ता पार्टी के नेता कालिंदी कुंज पर जाके फोटो खिचा रही है कि जहाग बन रही है पर वो आपको उसकी सच्चाई नहीं बता रही है और सच्चाई यह है कि यह जहाग यमुना में क्यों आता है यह इसलिए आता है क्योंकि हर्याना की इंडस्ट्रीज एक सो पैंसर्ट एम जी डी प्रदूशित पानी छोड़ती हैं बादशापुर ड्रे से मुंगेशपुर ड्रेन से डीडी 6 से 165 एम जी डी अंट्रीटेड पॉल्यूटेड वॉटर दूसरा उत्तर प्रदेश की भारतिय जनतापाटी की सरकार साहिबाबाद ड्रेन से इंडरापुरी ड्रेन से 55 एम जी डी प्रदूशित पानी छोड़ती है जैसे ही उनको पत है वो यह गंदा पानी छोड़ना शुरू कर देते हैं वो बराज के सारे कालंदी कुझ के गेट बंद कर देते हैं कि सारा गंदा पानी दिल्ली में आए लेकिन आमादनी पार्टी फिर भी अर्विन केजरिवाल जी के नित्रित्व में आमादनी पार्टी की सरकार फिर भी समाधान ढूंड रही है और हमने लगातार सिलिकॉन बेस्ट फूड ग्रेड डिफोमर से इस जाग को कम करने का काम किया पिछले दो साल से आप देख रहे हैं आज रात से यही डिफोमिंग शुरूवी हो जाएगी क्यों क्योंकि चाहे भारतिय जनता पार्टी कितनी भी काम आदनी पार्टी दिल्ली वालों के लिए काम करते रही है